हेलो, Gopinath Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे capsicum की सब्जी। आपको ये वीडियो देख के पता चल जाएगा कि ये सब्जी कितनी फास्ट बन गई है और टेस्ट में भी बेस्ट बनी है ये। ये सब्जी बहुत आसान तरीके से बन गई है, आपको देखते ही पता चल जाएगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं ये capsicum की सब्जी बनाना। यहाँ मैंने दो capsicum ले लिया है और दो तीखा मीठा मिक्स बालाजी का जो नमकीन आता है दस रुपये वाला पैकेट, वो दो ले लिया है। अब हम capsicum को अच्छे से धो के साफ करके काट लेंगे। तो यहाँ मैंने capsicum को कट कर लिया है। आप चाहो तो इससे छोटा पीस भी कट कर सकते हो। अब मैं ये तीखा मीठा मिक्स है उसको मैं एक प्लेट में ले लूँगी। मैं जब भी कोई पॉलीथीन बैग में से कुछ निकालना होता है तो उसका कटा हुआ हिस्सा उसके साथ ही जुड़ा रहे, इस तरह से काटती हूँ। आप भी इस तरह से आदत डाल दीजिए, ये हमारे पर्यावरण के लिए है। तो यहाँ मैं दोनों पाउच का जो नमकीन है वो एक प्लेट में ले लिया है। इनको मैं एक मिक्सी बाउल लेकर उसमें ले लूँगी और बाद में इनको मैं पीस लूँगी। तो यहाँ मैंने मिक्सी बाउल ले लिया है। अब मैंने वो नमकीन पीस लिया है। अब मैं एक बड़ा बाउल ले लूँगी, इसमें capsicum ट्रांसफ़र कर लूँगी। अब हमें capsicum के हिस्से का ही नमक लेना है। तो यहाँ मैंने थोड़ा नमक ले लिया है और थोड़ा लाल मिर्च पाउडर भी ले लिया है। इन दोनों को मैं चम्मच से मिक्स कर दूँगी और इसको मैं दो मिनट के लिए ढक के रख दूँगी ताकि नमक थोड़ा capsicum में उनका टेस्ट आ जाए। तो यहाँ मैंने दो मिनट होने के बाद capsicum को फिर से चला लिया है। तो ये थोड़ा गीला भी हो गया है। अब हम इनमें जो हमने नमकीन को पीस लिया है वो इसमें ऐड कर देंगे। तो ये गीला है तो थोड़ा थोड़ा ये मसाला हमारा चिपक भी जाएगा।
यहाँ मैंने वो पिसा हुआ नमकीन capsicum में ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको मैं ऐसे ही दो मिनट ढक के रख दूँगी। यहाँ मैंने गैस ऑन करके उस पर कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच जितना तेल ले लिया है। तेल में मैं जीरा ऐड कर लूँगी, थोड़ी सी हींग ले लूँगी। अब हम इनमें capsicum जो हमने मसाला वाला किया है वो ऐड कर देंगे। इसको अब हम चला लेंगे। अब इनमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। हमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि capsicum तो थोड़ा कच्चा रहेगा तो भी अच्छा लगेगा। इन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ मैंने थोड़ा पानी ले लिया है। अभी हम थोड़ा थोड़ा करके ही पानी लेंगे, जितनी ज़रूरत लगे उतना। ये हमारा नमकीन है, वो पानी सोख लेता है तो जितनी ज़रूरत लगे उतना ही पानी लेंगे। ये सब्जी थोड़ी सूखी सूखी रहती है तो हमें ज़्यादा पानी लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैंने थोड़ा और पानी ले लिया है, इनको मैं मिक्स कर दूँगी। अब इनको मैं दो मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। गैस की फ्लेम को लो रखना है। अब हमारी दो मिनट हो गई है तो मैं ये सब्जी फिर से चला लूँगी। अभी हमारा capsicum कच्चा है तो दो मिनट के लिए और ढक के रख दिया है। दो मिनट हो गई है तो ये हमारा capsicum थोड़ा थोड़ा पक गया है, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तीखा और मीठा हमने मिक्स लिया है तो इसमें हम थोड़ा कुछ खट्टा टेस्ट लाने के लिए आमचूर पाउडर में ऐड कर दूँगी। इससे ये सब्जी का टेस्ट बढ़ जाएगा। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। तो ये सब्जी हमारी सर्व करने के लिए रेडी हो गई है। यहाँ मैंने एक प्लेट ले ली है, इनमें मैं सब्जी सर्व करूँगी। इस सब्जी में capsicum का बड़ा बड़ा पीस जो है वो हरा दिख रहा है, तो मैंने हरा धनिया की बजाय चीज़ का छोटा छोटा पीस कर लिया है। मैं ये छोटे छोटे चीज़ के पीस से गार्निश करूँगी।
और capsicum है तो capsicum के साथ हमें चीज़ का टेस्ट अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने ये सब्ज़ी चीज़ से गार्निश की है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो जो चीज़ हमें देखने में अच्छी लगती है उसको खाने के लिए मन करता है। तो ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है। I hope आपको मेरी ये सब्ज़ी पसंद आएगी और आप घर पे ट्राई करेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना।